हेलो दोस्तों, जय मसीह की। मेरा नाम है Vineesh Masih. Beautiful Bible stories में आप सभी का स्वागत है।
प्रियो, आज के वीडियो में हम लोग इज़राइल के बारह गोत्रों के बारे में देखेंगे। ये इजरायली एक ही पिता की संतान थे। याकूब नामक अब्राहम का पोता और इसहाक का पुत्र था, जिसका नाम परमेश्वर ने याकूब से इज़राइल रखा। याकूब नाम का अर्थ है अड़ंगा मारने वाला, तथा बाद में परमेश्वर ने याकूब का नाम याकूब से इज़राइल रखा, जिसका अर्थ होता है ईश्वर से युद्ध करने हारा। क्योंकि जिस समय याकूब अपने मामा लबान के घर से निकलकर अपने घर को जा रहा था और जब उसे यह सूचना मिली कि याकूब का भाई एसाव उसे मारना चाहता है, तो याकूब ने अपनी पत्नियों को बच्चों समेत आगे बढ़ने को कहा और स्वयं उस रात अकेला रह गया। तथा भोर होने तक कोई पुरुष याकूब के साथ मलयुद्ध करता रहा, जिस पर याकूब के साथ युद्ध करते हुए वह पुरुष उस पर प्रबल नहीं हो पा रहा था। तब बाद में याकूब ने उससे विनती किया कि जब तक वह उसे आशीर्वाद नहीं दे देता, तब तक वह उसे जाने नहीं देगा। इसलिए परमेश्वर ने उसका नाम याकूब से इज़राइल रखा। अब याकूब की दो पत्नियां थीं, लिया और राहेल, जो सगी बहनें थीं, परंतु इन दोनों ने अपनी अपनी दासियों को याकूब की पत्नी बनने के लिए दे दिया था, ताकि इनकी संतानों के द्वारा भी इनकी वंशावली बढ़े। याकूब की चार पत्नियों के द्वारा उसके बारह पुत्र और एक पुत्री उत्पन्न हुई, जो सभी इजरायली कहलाए। यहाँ तक तो हमने जान लिया। अब हम लोग आगे देखेंगे कि इन बारह पुत्रों से ही इज़राइल के बारह गोत्र कहलाए और एप्रैम और मनश्शे नामक याकूब के दो पोते थे, जो याकूब के पुत्र यूसुफ के बेटे थे, और ये दोनों मिस्र में उत्पन्न हुए थे। याकूब अपने मरने से पहले अपने बारह बेटों के गोत्रों में यूसुफ के दोनों बेटों को भी शामिल कर लिया कि इन्हें भी हिस्सा मिले। जो देश परमेश्वर ने अब्राहम, इसहाक और याकूब के साथ वादा किया था कि कनान देश में इनके वंशजों को दूंगा, इसलिए मिस्र की गुलामी से आज़ाद होने के बाद मूसा इज़राइल के ग्यारह गोत्रों के साथ यूसुफ के दो और गोत्रों को भी मिस्र की गुलामी से आज़ाद किए हुए अपने साथ लिए जा रहा था। अब आगे की कहानी में हम लोग इन गोत्रों के बारे में देखने जा रहे हैं कि क्या हुआ इन गोत्रों के साथ, ये गोत्र कहाँ-कहाँ चले गए, इनकी वंशावली आज कहाँ पर है तथा भविष्य में नए यरूशलेम के बारह फाटकों में इज़राइल के बारह गोत्रों में से एक गोत्र का नाम क्यों काटा गया और उसके स्थान पर कौन सा गोत्र जुड़ गया और क्यों, इसे देखेंगे। वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा ताकि इसे समझने में हमें मदद मिल सके। यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिलने पाए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रियो, यहोवा परमेश्वर अपनी प्रजा को लिए हुए वादा किए गए देश कनान की ओर जा रहे थे।
जब वे कनान देश, जो अब वर्तमान का इजराइल देश है, उसके करीब पहुंच चुके थे, तब परमेश्वर ने मूसा के द्वारा यह कहला भेजा कि इजराइलियों के बारह गोत्रों में से प्रधान लोगों को कनान देश का भेद लेने के लिए भेज दे, जिसमें कि कालेब और यहोशू नामक दो पुरुष भी शामिल थे। इन बारह गोत्रों में लेवी गोत्र शामिल नहीं हुआ था, क्योंकि लेवियों के लिए परमेश्वर की आज्ञा थी कि वे परमेश्वर की सेवा टहल करने वाले याजक ठहरे। इनके अलावा यूसुफ के दो पुत्र एप्रैम और मनश्शे के गोत्र भी कनान देश का भेद लेने के लिए गए। परंतु कालेब और यहोशू को छोड़कर जितने भी वहां गए थे, उन सबों ने वापस आकर इजराइलियों को उस देश के लोगों के खिलाफ डरवा दिया कि कनानी बहुत ही शक्तिशाली हैं, जिसको सुनकर इजरायली बड़बड़ाने लगे। तब परमेश्वर के क्रोध के कारण अब कनान देश उन्हें पहुंचने में चालीस वर्ष लग गए। अब इन वर्षों के बाद इजरायलियों के बचे हुए वंशज कनान देश के करीब आ पहुंचे, परंतु कनान देश के पहले यरदन नदी पड़ता था। रूबेन, गाद और मनश्शे के आधे गोत्र ने मूसा से उसके जीवित रहते हुए कहा था कि हमारे पास भेड़ बकरियां ज्यादा है, इसलिए हमें यरदन के इस पार ही रहने दो, हम कनान नहीं जाएंगे। जिस पर मूसा ने उन्हें बताया कि यदि तुम लोग बाकी लोगों को कनान देश में पहुंचने पर युद्ध में उनकी मदद करोगे, तब यहोवा की तरफ से यरदन के इस पार का स्थान तुम्हारा कहलाएगा। जिसके बाद मूसा की मृत्यु के बाद मूसा की जगह यहोशू के समय में इजरायलियों के वंशज यरदन के इस पार पहुंच चुके थे और युद्ध में इन लोगों के बाल बच्चे तो इसी पार थे, परंतु ये लोग अपने भाइयों के साथ युद्ध करने आगे आए थे, जिसकी वजह से रूबेन, गाद और मनश्शे के आधे गोत्र को यरदन नदी के इसी पार हिस्सा मिल गया, जो वर्तमान में इजराइल की पूर्वी सीमा का निर्माण करती है। कनान देश में पहुंचने पर बाकी गोत्रों का हिस्सा देना बाकी था, जिसकी जिम्मेदारी यहोशू के ऊपर था। लेवी गोत्र के लिए एक निर्धारित स्थान नहीं रखा गया था, क्योंकि ये गोत्र परमेश्वर की सेवा के लिए चुने हुए गोत्र थे। इसलिए जहां जहां भी इजरायलियों को जगह मिलनी थी, वहां वहां पर लेवियों के कुछ कुछ लोगों को जगह देना था, ताकि इनके मध्य रहकर वे परमेश्वर की सेवा कर सके। ग्यारह इजराइल के गोत्र और यूसुफ के दो बच्चे एप्रैम और मनश्शे के गोत्र मिलाकर तेरह गोत्र हो चुके थे, क्योंकि यूसुफ तो मिस्र में ही मर चुका था। रूबेन, शिमोन, लेवी, यहूदा, जबूलून, इसाकार, दान, गाद, आशेर, नप्ताली, एप्रैम, मनश्शे और बिन्यामीन थे। गोत्रों को यरदन नदी के इसी पार हिस्सा मिल चुका था। लेवियों के लिए निर्धारित स्थान नहीं था। अब बाकी के बचते हैं साढ़े नौ गोत्र, जिन्हें हिस्सा देना था। यहोशू उसके तेरह के साथ में लिखा है, इसलिए तू अब इस देश में नौ गोत्रों और मनश्शे के आधे गोत्र को उनका भाग होने के लिए बांट दे। नप्ताली के वंशज कनान देश पश्चिम और उत्तर पश्चिम के देशों में बस गए। व्यवस्था विवरण तैंतीस उसके तेईस के अनुसार। फिर नप्ताली के विषय में उसने कहा, हे नप्ताली, तू जो यहोवा की प्रसन्नता से तृप्त और उसकी आशीष से भरपूर है, तू पश्चिम और दक्षिण के देश का अधिकारी हो जा।
इस आशीर्वाद के कारण ये जगह वर्तमान के इजराइल का गलील सागर के पश्चिम और उत्तर पश्चिम में ऊंचे क्षेत्रों में बस गए और इनके साथ तीन नगर लेवियों को भी दिया गया। प्रियो, इसी गलील से ही यीशु स्वर्ग पर उठा लिए गए थे और भविष्य में वे इसी जगह पर जैतून पहाड़ पर दोबारा आएंगे। गाद के गोत्रों को यरदन नदी के पूर्वी किनारे पर जगह मिली थी, जो वर्तमान में यरदन नदी के पूर्वी किनारे पर इजराइल के उत्तर पूर्वी में स्थित है। गादियों का भाग उनके कुलों के अनुसार नगरों और गांवों समेत यही ठहरा। इसके बाद जो मनश्शे के आधे गोत्र बचे थे उनको याईर की साठों बस्तियां मिली और गिलाद का आधा भाग और अश्तारोत और एद्रोई के बशान में ओग राज्य थे, ये सब मनश्शे के आधे गोत्रों को मिल गया। ये सब भाग यरदन नदी के पास के पूर्वी की ओर था। इसके बाद कनान का भेद लेने गए कालेब की वंशावली को पहाड़ी इलाका भी दिया गया। अब आता है यहूदा के गोत्र को स्थान मिलने का। इन्हें एदोम की सीमा से लेकर यबूस तक का पूरा राज्य दिया गया, जो वर्तमान में इजराइल में यरूशलेम कहलाता है। ये सब जगह मिलाकर काफ़ी जगह था। इनके साथ गांव भी था। ये सब यहूदी गोत्रों को मिला। एप्रैम का भाग उनके सीमा पूर्व से आरंभ होकर बेथेरोन और उत्तरी सीमा पश्चिम की ओर मिकमतात से आरंभ होकर यरीहो के पास होकर यरदन पर निकली और काना नगर के नाले तक होकर समुद्र तक था। वहां पर इन्हें स्थान मिला। इसी काना नगर में ही यीशु ने पहला आश्चर्य कर्म किया था, साधारण पानी को दाखरस बना दिया था। इसी प्रकार बाकी सभी गोत्रों को कानान में इनके नामों पर चिट्ठी डाल डालकर इनके नाम पर चिट्ठी निकलती थी, उन्हें वह जगह दे दिया जाता था। परंतु दान के गोत्र को अभी जगह नहीं मिला था। न्यायों अठारह एक के अनुसार उन दिनों में इजराइलियों का कोई राजा ना था और उन्हीं दिनों में दानियों के गोत्र के लोग रहने के लिए कोई भाग ढूंढ रहे थे, क्योंकि इजरायली गोत्रों के बीच उनका भाग उस समय तक ना मिला था। इसलिए दानियों ने एप्रैम गोत्र के पहाड़ी देश में अपने कुछ शूरवीर लोगों को भेजा कि वे छानबीन करके जगह देखकर आए। उसी एप्रैम के पहाड़ी देश में मीका नामक एक पुरुष रहता था, जिसने अपने घर में देवताओं के रहने के लिए एक अलग स्थान बनाया था और एक परदेशी लेवी को अपना याजक बना रखा था कि वह इन देवताओं की सेवा टहल करे। इसके बारे में मैं एक अलग वीडियो बना चुकी हूँ, इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप इसे देख सकते हैं कि मीका ने क्या कर डाला था। अब ये दान के गोत्रों ने मीका के घर के गृह देवताओं समेत लेवी याजक को भी अपने साथ ले आए और उसी जगह पर जो बेतरहोब की तराई थी उसको इन लोगों ने दृढ़ किया और उसमें रहने लगे और इस जगह का नाम उन्होंने दान गोत्र के नाम पर दान रखा, परंतु इसके पहले इस जगह का नाम लैश था।
प्रियो, ये गोत्र मूर्ति पूजा करने लगे और परमेश्वर से दूर होते चले गए। प्रकाशित वाक्य की पुस्तक के सात अध्याय में जिन बारह गोत्रों पर परमेश्वर की मुहर दी गई, उन गोत्रों में दान का गोत्र शामिल नहीं है, बल्कि उसके स्थान पर यूसुफ का पुत्र मनश्शे का नाम देखने को मिलता है। शायद ये इसलिए हो सकता है कि दान का गोत्र मूर्ति पूजक बन गया था। प्रियो, यहाँ तक तो हमने देखा इन जनजातियों को कि कहाँ-कहाँ इन्हें जगह मिली। अब बात आती है इनके विभाजन की। तो राजा दाऊद के पुत्र सुलेमान के बेटे राजा रहोबियाम के समय में ये इजरायली दो भागों में विभाजित हो गए थे। एक भाग में बने यहूदियों का भाग कहलाया, जिस पर सुलेमान का पुत्र रहोबियाम राजा बना, और दूसरी तरफ सुलेमान का कर्मचारी यारोबाम इजराइल के भाग का राजा बना। अब इसी के आगे इन भागों में युद्ध होने लगा, सब अपना अपना देश देखने लगे। लेकिन इन्हीं इजरायलियों में ही अंत के समय में इनके गोत्रों के अनुसार बारह बारह हजार पर परमेश्वर की मुहर देना है। इसका मतलब अंत समय में भी इनके वंशजों में परमेश्वर का भय मानने वाले लोग होंगे, जिन पर विपत्तियों के बचाव के लिए परमेश्वर की मुहर दी जाएगी। तो प्रियो, आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। प्रियो, पवित्र शास्त्र बाइबल के अनुसार कितने स्वर्ग जाएंगे? एक लाख चवालीस हजार जनों के अलावा और कितनों की गिनती होगी, उस विषय पर एक वीडियो आपके पास जल्द आएगा। तो प्रार्थना करें कि जब ये वीडियो तैयार होता है तो परमेश्वर हमारी टीम के साथ रहे। आने वाली वीडियो के लिए प्लीज़ मुझे कमेंट करिए ताकि हौसला बढ़ सके। अब इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में। आप सभी भाई बहनों को प्रभु यीशु मसीह के नाम में जय मसीह की।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको स्टोरी कमेंट में लिख के बताइए। आगे ही ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जय मसीह की दोस्तों।